हेलो अब्रीवान आज हम आपके लिए एक और ट्रिक लेक आए हैं इलेक्ट्रोडाइनमिक्स की मोस्ली स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है मेगनेटिक फील्ड की डारेक्शन निकालने में और CSI यार नेट जा फिर physics के कोई भी competitive exam के लिए अगर आप ED प्रपेर कर रहे हैं तो अगर आपको मेगनेटिक फील्ड की डारेक्शन निकालनी नहीं आती तो आप ED नहीं कर सकते जैसे हमारे पास ये wire है ठीक है अब complete ED में आपने right hand curly rule यूज करना है ठीक है अब right hand curly rule है क्या जैसे ये wire है जिसमें current उपर की तरफ है तो आपने थंबू से direction में रखना है जिसमे current flow कर रहा है तो उपर की तरफ है जो curl है वो आपको magnetic field की direction बताएगी ये सिरफ first step है ठीक है ये first type है कि अगर current ऐसे है तो magnetic field ऐसे curl करेगी जैसे current उपर की तरफ है तो magnetic field ऐसे इसके around curl करेगी जैसे ये नीचे की तरफ है ठीक है तो आपने थंब नीचे की तरफ रखा तो magnetic field ऐसे ऐसे आएगी ठीक है